नमस्ते अब्रवन माइनेम इस नलीनी एंड वेलकम टू माइकेचन आज मैं बनाने जा रही हूँ आमले की लॉंजी आमले को अम्रित फल भी बोला गया है आमले के बड़े फायदे हैं जो कि आप जरूर जानते होंगे आमले साल भर तो मिलता नहीं है कुछी महिने मिलता है लेकिन इसके इतने फायदे हैं कि पूरा साल अगर हम खाएं तो बहुत सारे रोगों से दूर रह सकते हैं अचार मुरब्बा लॉंजी बना करके साल भर इसको स्टोर कर सकते हैं आमले की लॉंजी या खटा मिठा अचार बनाने के लिए मैं यहां आधा किलो आमला ले रही हूं और इसको ना खौलते हुए पानी के अंधर डालूंगी आमले का यह खटा मिठा अचार वैसे तो आप कच्छे आमले से भी बना सकते हैं लेकिन हलका सा आप इसे बॉयल कर देंगे न तो इसका कसोतर बन मतलब हलका सा जो कड़वा होता है बिटरनेस होती है वो खतम हो जाता है इसे ओवरकुक बिल्कुल मत कीजेगा क्योंकि इसक सरसो का तेल सरसो के तेल में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है उसके बाद एक चम्मच डालेंगे इसमें जीरा और साथ में डालेंगे एक चम्मच सौफ एक चोटा चम्मच कलॉंजी डालेंगे देखने में बहुत अच्छा लगता है और साथ में हींग मैंने एक सब्सक्राइब कर लिए और अगर आपने अल्रेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले आवले को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें डालना है हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच एक टेबल इस्पून डालेंगे धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच काला नमक और आधा छोटा चम्मच नमक नमक तेज के कॉर्डिंग कम जादा आप यहां पे कर सकते हैं मिनिट इस तरीके से मिला करके पका लिजिए बहुत जल्दी यह आमले की लौंजी त्यार होती है और इसे तक्रीबन आप छे महिने के लिए स्टोर कर सकते हैं अच्छे कमेंट सेक्शन में यह बताईगा क्या आप भी यह आमले की लौंजी बनाते हैं इसके बाद मैं 150 ग्राम से लेके 160 ग्राम तक होगा यह गुड़ जिससे मैंने एकदम पतला पतला काट लिया है काट लिया मैंने चाकू से इसको रफली चौप कर लिया था गुड़ को हमेशा फोड़ करके ही डालें इससे आपका कोकिंग टाइम बचेगा गुड़ जैसे जैसे पिखलेगा हलका सा आप देख रहे होंगे यह तरी जैसा हो जाएगा आपको अब इसे तब तक पकाना है जब तक कि यह जो गुड़ अभी पानी छोड़ा है यह थोड़ा ड्राई ना हो जाए यह देखे खौलने लगा है और इससे दो से तीन मिनट हुआ है अभी खौलते हुए अब यह पक चुका है काफी अच्छे तरीके से इसे बहुत जादा गाढ़ा मत कीजेगा क्योंकि जब आप इसे रखेंगे ना थंड़ा होगा रूम टेंपरेचर पे आएगा फिर यह और गाढ़ा हो जाएगा इसलिए मैं इसे बहुत जादा कुक नहीं करूंगी टोटल म काफी ठंडा हो गया है लुक एट दिस कितना सुंदर लग रहा है ना आपने आम की लॉंजी खाईए ना एक बार ये आमले की लॉंजी खाके देखेगा मज़ा आ जाएगा अगर आपके बच्चे लॉंजी खाते हैं आम की ना तो वो इसको भी खा जाएंगी उनको पता ही नहीं चलेगा कि आमला जो थोड़ा सा कसेला जैसा होता है उसका कोई भी फ्लेवर नहीं आएगा और इसका पॉस्टिक ता आपके बच्चों को भी मिल पाएगा रखने से पहले जो भी जार लें वैसे तो कोशिश करें कि ग्लास जार लें उसको अच्छे से कम से कम दो घं लॉंजी बना है उसके साथ तो इसका मज़ा आ जाने वाला है लीजे आमले की लॉंजी या खटा मिठा चार बनके रेडी है हो कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगेगा तो जैन हीत में जादर जादर शेयर कीजेगा इससे मुझे भी आगे बढ़ने का मोटिवेशन म लेगा कल फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ तब तक दुआओं में नलीनी सकचन को याद रखिए